हेलो गाइस, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने BlueStacks 5 में एम स्टक प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अब यार जो एम स्टक प्रॉब्लम है काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग है, आपके हेडशॉट्स लगेंगे नहीं, अपने आप यार एम स्टक होने लगेगा, ड्रैग होगा नहीं अच्छे से, आपको ऐसा लगेगा कि आपके हाथ को कोई पकड़ लिया है, ठीक है, आपको ड्रैग करने नहीं दे रहा है, तो ऐसा प्रॉब्लम होता है यार। तो इसके दो तीन रीजन्स हैं, मैं आपको सिंपल सा सॉल्यूशन बताऊंगा, काफ़ी सही सॉल्यूशन है। सबसे पहला जो प्रॉब्लम है यार वो वर्जन के साथ है, ठीक है। आपको यार वर्जन चेंज करना चाहिए अपने BlueStacks 5 का। मैंने यार ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में बता रखा है कि कौन सा वर्जन बेस्ट है, ठीक है। मैं अभी भी बता देता हूँ, five point zero point one zero zero point one zero zero seven ये वर्जन आप ट्राई कर सकते हैं। हो सके तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और ये वर्जन ट्राई मारिए, ठीक है। इसमें यार आपका जो एम स्टक प्रॉब्लम है ये बिल्कुल भी नहीं होगा। तो गाइस आप थोड़ी सेटिंग्स देख लेते हैं। तो सेटिंग्स में सबसे पहले मेमोरी एलोकेशन, तो BlueStacks 5 के ऑफिशियल वेबसाइट में जाके अगर देखेंगे तो BlueStacks 5 रिकमेंड करता है कि आपके पास minimum four G B of RAM होने चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास फोर जी बी रैम है तो आप टू जी बी रैम use कर सकते हैं अपने सिस्टम में, almost fifty percent of RAM. मेरे पास एट जी बी रैम है इसलिए मैं फोर जी बी रैम use करता हूँ अपने सिस्टम में, ओके, ठीक है। अब कोर्स एलोकेशन देख लेते हैं। मेरे पास चार कोर है सिस्टम में, मैं चार कोर यूज़ करता हूँ और मेरे को जो परफॉर्मेंस है बेस्ट मिलती है, ठीक है। Almost fifty to sixty F P S मेरा चलता है, ओके। अगर मैं तीन कोर करूँ तो क्या परफॉर्मेंस कोई कमी आती है? बिल्कुल नहीं आती ब्रदर, तीन कोर में भी कोई कमी नहीं आती, वैसे ही परफॉर्मेंस मिलता है, ठीक है, fifty to sixty F P S, ठीक है। तो आप यार कोर एलोकेशन अपने हिसाब से कर सकते हैं, ठीक है। आपके पास में भी दो कोर हो तो आप दो कोर भी यूज़ कर लीजिए और एक कोर भी यूज़ कर लीजिए। देख लीजिए कि अगर परफॉर्मेंस में अगर कमी दिख रही है आपको, ठीक है, तो आप यार दो कोर यूज़ कर लीजिए, ठीक है। और अगर आपको दो कोर में ज़्यादा लैग दिख रहा है तो आप यार एक कोर यूज़ कर लीजिए, आप देख सकते हैं। अगर आपके पास यार ग्राफिक्स कार्ड है तो ये आपके लिए एक्स्ट्रा बूस्ट है, क्योंकि आपको इसे एक्स्ट्रा एफपीएस मिलेगा और इसे आपका गेम प्ले और भी ज़्यादा बेटर हो जाएगा। अगर आपके पास ग्राफिक्स कार्ड है तो यहाँ पे प्रीफर्स्ट डेडिकेटेड जीपीयू है, ठीक है, इसे ऑन कर दीजिए, ठीक है, अपना डेडिकेटेड जीपीयू यहाँ से यूज़ कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको डिवाइस सेटिंग दिख रही होगी, यहाँ पे Asus ROG 2 सेलेक्ट कर लेना है, नेटवर्क प्रोवाइडर में एयरटेल सेलेक्ट कर लेना है, ओके, और आपको सेव चेंजेस कर देने हैं। अब यार जो सेकंड प्रॉब्लम आती है एम स्टक प्रॉब्लम होने में, ये है वायरलेस माउस यूज़ करने में। वायरलेस माउस यार बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है गेम प्ले करने के लिए। मैं बेसिकली वायरलेस माउस यूज़ करता हूँ अभी भी और मेरे साथ प्रॉब्लम होती है, लेकिन लेकिन मैं कभी-कभी वायर्ड माउस यूज़ करता हूँ और उसमें मेरे को प्रॉब्लम नहीं दिखती। तो यार वायरलेस माउस में भी ऐसी प्रॉब्लम अपने को दिखती है, ठीक है। और आपको ट्राई करना चाहिए कि आपको यार एक प्रॉपर गेमिंग माउस लेनी चाहिए, क्योंकि छः सात सौ रुपये में एक अच्छा गेमिंग माउस मिल जाता है जिसमें यार आपको जो सेंसिटिविटी है वो काफ़ी सही मिलती है और हेडशॉट्स तो आपके काफ़ी ज़्यादा ओपी हो जाएंगे। तो गाइस I hope यार आपका जो ये एम स्टक वाला प्रॉब्लम है BlueStacks 5 में ये सॉल्व हो गया होगा। अगर यार सॉल्व हो गया तो प्लीज़ यार कमेंट सेक्शन में जरूर यार बताइए कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। अगर अभी भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ तो प्लीज़ यार शेयर करिए कमेंट सेक्शन में, ताकि यार इसके सॉल्यूशन को मैं ढूंढने की कोशिश करूँ और आपके साथ मैं शेयर कर सकूँ, ठीक है। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।